यह क्या इंग्लीश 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 लगा रख है बे? चार साल का था मैं जब मेरे पापा जबलपूर में किसी हलवाई के आखाम करते थे खुद तो कभी स्कूल गए नहीं इसलिए अपने गान घिस गिस के मुझ को स्कूल में बर्ती करवाया अब कहने के लिए तो वो इंग्लीश वीडियम स्कूल था लेकिन साले हमारे टीचर लोग खुद हिंदी में बात करते थे हमारे स्कूल के लड़के एक दूसरे से यो वासाप डो ऐसे बात नि करते हैं क्या वोगरा है तेरा लणडा आजकल है ऐसे गले मिलते हैं किसी तरह रटा मार मार के मार मार के 10 तक पहुँचे तो पता चला कि जिंदगी में सफल होने के लिए एक ही तरीका है और वो है इंजिनियरिंग सब यह कहते थे माबाप, टीचर, लोग, गली का वाच्बन भी हमसे पूछता था और भाइया कैसी चली आपकी तहरी बग बैंचो तुमको के करना है इसलिए हमारे स्कूल के बच्चे हम सब पहुँच गया है बगरों की तरह मैं IIT, मैं NIT और जिस बच्चे ने अपने बाप को जले भी तलते देखा है वो तो यही सोचेगा ना कि जिंदगी में पैसा ही सब कुछ है और इंगलिस सुनेगा तुमादर चोट तो सुन पैंत के बाद दो साल लग गये इस कॉलेज में घुसने के लिए कोचिंग में निकाल दिये ना कुछ खेले ना कुछ सीखे और दो साल बाद जब यहां पहुँचे तो पता चला कि बड़े शहरों के कॉन्वेंट स्कूल के पड़े बच्चे जब अंग्रेजी में बात करत हैं तो मरेवे फूल भी खिल उटते हैं हाँ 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 हवा में ऑक्सीजन की मातरा बढ़ जाती है इनकी अंग्रेजी सुनके और पूरे कोलेज की लड़कियां इन इंग्लीस स्पीकिंग लड़कों को अपना जीवनसाथी.com मान चुकी है तुझे क्या लगता है मुझे कभी लगा नहीं कि मैं अपनी अंग्रेजी पर काम करूँ अपने परस्नेलटी पर काम करूँ बहुत लगा ये चूतिया इंडर्स वैली सिविलाजेशन का जो एडुकेशन सिस्टम बिठा के रखे हो जिसमें हर साल में 10 सबजेक्ट हर सबजेक्ट में थियरी, प्रैक्टिकल, वायवा, लैब वर्क, एक्स्टरनल, इंटरनल, मेजर्स, माहिनर्स, असाइन्मेंट, प्रोजेक्ट, तीसिस गांड मार के रख लिया हमारी महिनों तक नहाना भूल चाते हैं हम लो और फिर हमारा परसेप्शन बना देते हो कि हम ऐसी रहना चाते हैं अब इस साल में एक बार कल्चरल फेस्टिवाल आता है एक बार उसके लिए भी प्रोफेसर से भीक मांगनी पड़ती है बिना इंग्लिश बोले, बिना लड़कियों से बात किये यह कौन गांडू रहना चाहता है बैसे पर ताइम का है कुछ सीखने के लिए लगे पड़े हैं कोडिंग सीखने हैं तीन तीन लैंवेज सीख रहे हैं लेकिन जब प्लेसमेंट की बात आई तो सब को aptitude चाहिए परसनेलिटी चाहिए English-speaking चाहिए It is not that we cannot speak English, sir We are just very conscious of our diction and our pronunciation and we are not confident to speak in front of anyone else If the curriculum was a little bit diverse If the engineering colleges in our country focused on our all-round development instead of functioning like a goddamn factory that is just mass producing robots by killing their dreams and handing out degrees I would not be sitting here in this pointless HR interview the likes of which exist only in our country Yellow sir बोल दिये मैंने चाहर ओर्लाइन अंग्रीजी में अब बताइए क्या मैं आपके मल्टिनेशनल कंपनी के लायक हूँ? Do I have the potential to be a slave of your esteemed organization?